प्यारे बच्चों नमस्कार। पिछले वीडियो में आप देख चुके हो कि पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं, कौन कौन मेथड से सॉल्व करते हैं। तो दो मेथड हम देख चुके हैं, एक है ग्राफ से, ग्राफ से सॉल्व करते हैं और एक दूसरा जो है सब्स्टिट्यूशन मेथड है। तो आज हम एक और नए मेथड देखेंगे जिसका नाम है Elimination method. तो Elimination method में क्या करते हैं, Elimination method. तो Elimination method में हम क्या करते हैं, एक वेरिएबल को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, रिमूव वन वेरिएबल। एक वेरिएबल को रिमूव करेंगे तो एक वेरिएबल बच जाएगा। तो एक वेरिएबल रिमूव करने के बाद एक वेरिएबल बचेगा तो उसका हमको वैल्यू मिल जाएगा। ओके, तो हमको क्या करना है, Elimination method. एलिमिनेट करना मतलब किसी एक एक वेरिएबल को हटाना, राइट। देखिए एग्जाम्पल से हम समझते हैं इसको। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक अपने मन से एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक। तो x plus y is equal to क्या हो गया, ये फाइव, और x minus two y is equal to ये हो गया हमारा, आ, ले लेते हैं फोर। ओके, तो ये हुआ x plus y is equal to five, x minus two y is equal to four. ये पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है। तो देखिए एक ये इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं, इसको इक्वेशन सेकंड ले लेते हैं। अब हमें एक वेरिएबल को हटाना है, तो देखिए इसमें से हम कैसे करेंगे तो हटेगा। आपको जैसे पता है, जैसे कि टू में हम टू सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या मिलता है, जीरो मिलता है, है ना, तो कैंसिल आउट हो गया। तो इसी प्रकार हमें इसमें से देखो, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो एक्स एक्स क्या हो जाएगा, कट जाएगा, मतलब ये एलिमिनेट हो गया, हट जाएगा, तो बच जाएगा कौन, वाई बच जाएगा। ओके, तो हमको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। और पहले से जैसे ये है, ठीक है, तो पहले से अगर माइनस में रहता है तो हमें ऐड करना होता है। तो देखिए हम क्या करेंगे, सब subtract from equation two, subtract equation two from equation first. तो हम फर्स्ट में सेकंड को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा, ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये साइन चेंज हो जाएगा, तो ये माइनस जो है ये क्या हो जाएगा, प्लस, और ये माइनस। देखिए हुआ कैसे, आपको पता है, जैसे x प्लस वाई में मैं बोलूँगा कि आप किसको सब्ट्रैक्ट करो, x माइनस टू वाई को, ये x प्लस टू वाई में x माइनस टू वाई को सब्ट्रैक्ट कीजिए, ऐसा बोलूँगा। तो ये क्या करोगे, अब माइनस साइन को हटाओगे, ब्रैकेट हटाना है, तो x प्लस वाई और माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस एक्स और minus minus plus two y हो जाएगा, राइट। तो देखो एक्स क्या हो गया, माइनस हुआ, और टू वाई क्या हो गया, प्लस हो गया। तो आपको ऐसे सॉल्व करना है, ऐसे सॉल्व करने पर आपको आसानी होता है, दिख जाता है फट से कि हाँ सब्ट्रैक्ट करना है कि ऐड करना है। ओके, ये ज़्यादा सुटेबल है। तो यहाँ देखिए हम क्या कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट किए तो ये क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो बचेगा क्या, आप देखो वन और टू, वन और टू कितना हो जाएगा, थ्री वाई, और यहाँ से फोर और में एक सब्ट्रैक्ट होगा, फोर में सब्ट्रैक्ट होगा तो क्या मिल जाएगा हमें, जब फाइव में फोर जाएगा तो वन मिलेगा, तो y is equal to क्या, वन अपॉन थ्री। अब क्या करना है, इस y का वैल्यू को क्या करना है, आप किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो, पहले इक्वेशन में या सेकंड इक्वेशन में। जैसे फर्स्ट इक्वेशन में पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो x plus one upon three is equal to five, तो x is equal to five minus one upon three. अब सब्ट्रैक्ट अब क्या करो, इसको सॉल्व करना है, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, अब फिफ्टीन में वन जाएगा तो फोर्टीन, तो फोर्टीन अपान क्या मिल जाएगा, थ्री। देखो कौन से इक्वेशन में पुट किए, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। अब देखो इसी को मैं आपको इक्वेशन सेकंड में पुट करके देखा तो फ्रॉम इक्वेशन सेकंड, ठीक। तो इक्वेशन सेकंड में पुट करेंगे तो क्या होगा, देखिए इक्वेशन सेकंड में पुट करेंगे किस किन का वैल्यू, y का वैल्यू, तो x minus two into one upon three is equal to four. अब ये माइनस नहीं है ना, ये पहले इक्वेशन था चेंज, मैं यही कर दिया हूँ सॉल्व। तो x अपान क्या हो जाएगा, x is minus two upon three is equal to four. अब इसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो x is equal to क्या हो जाएगा, four plus two upon three. अब इनको सॉल्व करेंगे, इसके नीचे में कुछ नहीं है, मीन्स वन है, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व और twelve plus two upon three one जा थ्री, तो कितना हो जाएगा फोर्टीन अपान थ्री। तो ये इस टाइप के सॉल्व करना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू ये, वाई का वैल्यू वन अपान थ्री और एक्स का वैल्यू हमें क्या मिला फोर्टीन अपान थ्री, ये फोर्टीन अपान थ्री। आप किसी भी क्वेश्चन में रखोगे तो आपको Solution मिलेगा, वही आंसर आएगा। ओके, अब हम देखते हैं, अब आते हैं एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर को सॉल्व करते हैं। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर को एक दो एग्जाम्पल मतलब पहला से सॉल्व करते हैं, उसके बाद फिर वर्ड ऑफ प्रॉब्लम क्वेश्चन में आएंगे। ओके, तो थ्री पॉइंट फोर का पहला क्वेश्चन क्या है, चलो देखते हैं। फर्स्ट का फर्स्ट क्या बोल रहा है question, x plus y is equal to five, two x minus three y is equal to four. हमें क्या करना है, solve a pair of linear equation by elimination method and substitution method. दोनों का मिक्स करके आप सॉल्व कर सकते हो। तो देखो क्या करेंगे, अब इक्वेशन देखो हम क्या करने हैं, पिछले देखो पिछले क्वेश्चन जब लिए थे हम क्या लिए थे, x plus y is equal to five और x minus two y is equal to four, ये लिए थे। क्लियर। तो ये लिए थे, देखो हम इसमें हमको कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ा था। देखो इक्वल पहले हम देखो यहाँ वन था, यहाँ वन था, सब्ट्रैक्ट किए तो रिमूव हो गया। अब देखो यहाँ क्या है कि x में वन है और ये टू है, रिमूव करने पर क्या ये एलिमिनेट हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, क्योंकि वन में आप ए, आ, क्या करोगे, टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो वन बच जाएगा, मतलब x तो बच जाएगा ही। इसको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो भी क्या बच जाएगा, y बच जाएगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इक्वेशन फर्स्ट में देखो इसमें क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन में हम टू अगर मल्टीप्लाई कर दे, टू मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, इस इक्वेशन, ये इक्वेशन फर्स्ट है, और ये इक्वेशन सेकंड है। तो इक्वेशन टू में फर्स्ट में मैं टू का मल्टीप्लाई कर देता हूँ, टू का मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा, ये दोनों सेम हो जाएगा, तो ये वाला वेरिएबल सेम हो जाएगा। तो क्या करेंगे, multiply equation first by second, है ना, मतलब फर्स्ट में क्या करेंगे, टू का मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो क्या लिखोगे आप, मल्टीप्लाई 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 क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वेरिएबल को इक्वल करने के लिए, एक वेरिएबल को इक्वल, आप एक्स वाला वेरिएबल के जो कोफिशिएंट है उसको इक्वल कर सकते हो या वाई वाला वेरिएबल का कोफिशिएंट को आप इक्वल कर सकते हो। ओके, तो देखो चलो हम वाई वाला को कर लेते हैं, वाई वाला को इक्वल करेंगे तो देखो वाई वाला को इक्वल करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ, यहाँ मुझे थ्री लेके आना पड़ेगा। तो इस इक्वेशन में किसका मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री। अगर हम टू वाला वेरिएबल को इक्वल करना चाहेंगे, टू वाला वेरिएबल के कोफिशिएंट को इक्वल करना चाहेंगे तो एक्स में क्या करना पड़ेगा, इस वाले इक्वेशन में टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो multiply equation first by two, चलो, अ, टू, चलो अब लिखा गया तो टू ही कर लेते हैं। ओके, तो टू करेंगे तो देखो अब इन पूरे इक्वेशन में करना होता है, तो two x plus two y is equal to five two ज़ा टेन, ये हो गया। अब सेकंड इक्वेशन में, इस सेकंड इक्वेशन में क्या कर देंगे, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू का मल्टीप्लाई किए, multiply equation first by two and, and क्या करेंगे, देखो अब तो क्या हुआ, अब सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अब ये एक अब इक्वेशन किसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे, सेकंड इक्वेशन में, ठीक है। तो multiply by equation first by second and subtract, subtract from equation second. तो अब सेकंड इक्वेशन से इसमें इसको क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, देखो ये two x plus two y is equal to ten और two x minus three y is equal to four. तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो सब्ट्रैक्ट करना है तो यहाँ माइनस हो जाएगा ये, और ये माइनस साइन पहले से है तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो ये साइन रिमूव कर दिया, इसलिए मैं इसको अब, आ, ब्रे-, आ, इसको क्या कर देता हूँ, घेरा कर दिया। अब इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे ये, तो ये देखो अब दोनों वेरिएबल क्या हुआ, सेम हो गया, दोनों वेरिएबल का कोफिशिएंट सेम, सेम हो गया, सॉरी एक्स वाला वेरिएबल का कोफिशिएंट सेम हो गया, तो ये क्या हो जाएगा कैंसल, और ये टू और थ्री कितना हो जाएगा फाइव वाई, और ये, आ, टेन में फोर जाएगा तो कितना बचेगा सिक्स, तो y is equal to क्या हुआ सिक्स अपान फाइव। अब इस y का वैल्यू आप किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो, put the value of y in equation, देखो यहाँ लिख देता हूँ मैं, put the value of y in equation फर्स्ट। तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, x plus six upon five is equal to five. तो x is equal to five minus six upon five, तो फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और twenty five minus six is equal upon five, तो x is equal to क्या, नाइनटीन अपान फाइव। तो नाइनटीन अपान फाइव एक्स का वैल्यू क्या मिला ये, और वाई का वैल्यू ये मिल गया। तो solution of pair of linear equation ये मिला हमको। ओके, देखो इसी इक्वेशन को हम क्या कर सकते थे, वाई वाला वेरिएबल, वाई वाला जो कोफिशिएंट है, वाई वेरिएबल का कोफिशिएंट है, उसको हम क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। तो देखो क्या करेंगे, वाई वाला जो है ना, इसी चीज को सॉल्व कर रहे हैं। तो देखो हमारे पास क्या है, x plus y, x plus y is equal to five है और two x minus three y is equal to four है। अब हमें वाई वाला कोफिशिएंट को इक्वल करना है, तो कब इक्वल होगा, जब इसको इसमें मैं थ्री का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये वाई वाला कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई, देखो इसको मैं इक्वेशन फिर से फर्स्ट दे देता हूँ, ये सेकंड। तो multiply equation first by three, three से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तब होगा वाई वाला कोफिशिएंट इक्वल। तो थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो three x plus three y is equal to five हो जाएगा और ये two x minus three y is equal to four है। अब क्या करेंगे, देखो अब सब्ट्रैक्ट नहीं करना है, क्यों, देखो अगर मैं यहाँ सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस साइन लग जाएगा। तो ये तो ऑलरेडी देखो एक प्लस में है एक माइनस में है, तो हमको इस इक्वेशन को क्या करना है, ऐड करना है। तो इस बार क्या करेंगे, adding from equation second. Okay, तो अब इस बार हम क्या कर देंगे, फर्स्ट, फर्स्ट इक्वेशन में सेकंड इक्वेशन को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। ओके, तो देखो ऐड करेंगे तो साइन तो कोई चेंज नहीं होने वाला, तो ऐड करेंगे देखो थ्री और टू कितना हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा, और ये दोनों रिमूव हो जाएगा, और ये फाइव और फोर कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। क्लियर। तो सॉरी यहाँ मल्टीप्लाई करना भूल गया हूँ। ओके, तो देखो थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे three x minus three y और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होगा। ओके, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन और ये हो जाएगा फोर नाइनटीन, तो एक्स इज इक्वल टू क्या मिल जाएगा, नाइनटीन अपान फाइव। तो एक्स का वैल्यू नाइनटीन अपान फाइव मिला। अब इसको आप क्या कर सकते हो, किसी एक इक्वेशन में पुट कर देते हैं। तो देखो इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, put value of y in equation first. तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, सॉरी एक्स का वैल्यू ना, एक्स का वैल्यू पुट कर रहे हैं, तो एक्स का वैल्यू पुट करेंगे nineteen upon five plus y is equal to five, तो y is equal to five minus nineteen upon five, तो five y is equal to five five जो twenty five, twenty five minus nineteen upon five, तो कितना मिल जाएगा हमें, y is equal to twenty five minus nineteen मतलब सिक्स अपान फाइव। तो वाई का वैल्यू देख लो, यहाँ भी वही मिला था हमें, ये एक्स और वाई का वैल्यू, और यहाँ भी। तो आप क्या कर सकते हो, किसी भी एक वेरिएबल को पहले क्या करना, किसी भी एक वेरिएबल के कोफिशिएंट को क्या करना, इक्वल करना, और पहले से अगर इक्वल है तो डायरेक्ट ऐड करना या सब्ट्रैक्ट करना, ये ध्यान देना। अगर पहले से एक माइनस में है, देखो प्लस पहले से अगर आपको पता है एक प्लस और एक माइनस होता है तो क्या होता है, कट जाता है, और दोनों अगर प्लस प्लस में है तो हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा तब कटेगा। और अगर ए, क्या हो जाएगा, दोनों माइनस में है, दोनों माइनस में है तो हमको फिर से क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, तब जाके प्लस होगा, क्योंकि माइनस दो माइनस है तो दो माइनस क्या होता है, ऐड हो जाता है, प्लस प्लस है तो भी ऐड हो जाता है, और प्लस और माइनस है तो माइनस हो जाता है। ओके, तो आपको ये ध्यान रखना है कि कब प्लस होगा कब माइनस होगा। ओके, पहले क्या करना है आपको, आ, को वेरिएबल के कोफिशिएंट को क्या करना है आपको, रिमूव करना है। जिस वेरिएबल को आप रिमूव करना चाहते हो उसके कोफिशिएंट को पहले हमें क्या करना है, इक्वल करना होता है। ओके, चलो अब हम और क्वेश्चन देखते हैं, इससे आपको और सॉल्व करने में आसानी होते जाएगा। इसी का मैं सेकंड क्वेश्चन लेता हूँ। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है, देखो three x plus four y is equal to ten, और उसके बाद दिया हमें two x minus two y is equal to two, ये है। इसको इक्वेशन फर्स्ट लेते हैं और इसको इक्वेशन सेकंड लेते हैं। अब देखो इसमें क्या है कि ये तो थ्री है और ये टू है, x का वेरिएबल इसमें थ्री है और यहाँ टू है, इसमें y का वेरिएबल फोर है और ये टू है, तो क्या दोनों इक्वल है? अभी वेरिएबल इक्वल नहीं है, तो हम इक्वल क्या बना सकते हैं, कर क्या मल्टीप्लाई करके बना सकते हैं। देखो थ्री वाला में मैं अगर देखो ये दोनों इक्वल कब होगा, इसमें मैं किसका मल्टीप्लाई करूँगा, थ्री में किसका मल्टीप्लाई करूंगा और टू, थ्री और टू किसके टेबल में आता है, ये आपको ध्यान देना है। तो देखो थ्री टू जा कितना होता है, सिक्स होता है। देख इन दोनों को अलग अलग है तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, तो थ्री टू जा कितना है, होता है सिक्स होता है। तो थ्री टू जा सिक्स होता है, मतलब मैं इसमें किसका मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो थ्री में किसका मल्टीप्लाई करने पर सिक्स होगा, टू का, और ओके, और टू में किसका मल्टीप्लाई करने पर सिक्स होगा, थ्री का। तो मीन्स क्या होगा, इस इन दोनों को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इक्वेशन फर्स्ट में किसका मल्टीप्लाई करेंगे, टू का, तो टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा। और इक्वेशन सेकंड में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे किसका, मल्टीप्लाई करना है हमें किसका, इक्वेशन टू में थ्री का मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो अब इस बार अलग अलग मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, तो देखो multiply multiply equation first by क्या करेंगे इसमें two and multiply बाई, ठीक है, मल्टीप्लाई इक्वेशन सेकंड बाई इसमें कितना थ्री से, ठीक है। तो इसमें थ्री का और इसमें टू का। उसके बाद क्या करेंगे, अब देखो ये प्लस में है, ये भी प्लस में है, तो दोनों प्लस में है, मतलब क्या करना पड़ेगा हमें, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आ, उसके बाद क्या करेंगे, multiply equation first by two and multiply by equation, equation second by three. उसके बाद क्या करेंगे, subtract equation second from equation first, ठीक है। तो सेकंड को, सेकंड में क्या कर दे, सेकंड को इक्वेशन फर्स्ट में माइनस कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो देखो पहले मल्टीप्लाई करने पर क्या मिला हमें, थ्री टू जा सिक्स एक्स। अब पूरे इक्वेशन में मल्टीप्लाई करना होता है तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एट वाई और ये कितना ट्वेंटी। इसमें थ्री का करने पर थ्री टू जा सिक्स एक्स और थ्री टू जा माइनस सिक्स वाई और थ्री टू जा सिक्स पूरे क्या। अब उसके बाद क्या करना है हमें, सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो सब्ट्रैक्ट करने पर माइनस, अब देखो ये माइनस और ये पहले से माइनस है तो ये क्या हो जाएगा प्लस और ये माइनस, तो ये दोनों देखो अब एक्स का वेरिएबल क्या हो गया है, इक्वल हो गया है, तो ये कट जाएगा। और ये एट और सिक्स कितना हुआ फोर्टीन वाई और ट्वेंटी में सिक्स जाएगा तो कितना मिलेगा फोर्टीन, ये मिल जाएगा। तो वाई का वैल्यू हमें क्या मिल जाएगा fourteen upon fourteen means one. अब क्या कर दो, इस वाई का वैल्यू किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, तो put the value of y in equation first. तो इक्वेशन फर्स्ट में रखेंगे तो क्या हो जाएगा three x plus four into one is equal to ten. तो three x is equal to ten minus क्या हो जाएगा फोर, फोर इंटू वन मतलब फोर, और फोर को इधर ट्रांसफर करेंगे तो एक्स ये कितना हो जाएगा टेन में फोर गए तो सिक्स, तो x is equal to six upon three means two. तो एक्स का वैल्यू कितना मिला टू और वाई का वैल्यू वन। अब चाहो तो इसको रख के वेरीफाई कर सकते हो। तो देखो अगर वेरीफाई करना चाहोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ वेरीफाई करेंगे तो थ्री टू जा कितना हो जाएगा सिक्स और फोर वन जा फोर, और फोर और सिक्स कितना होता है टेन। इसको भी वेरीफाई कर लो। देखो थ्री टू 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 जा फोर, क्योंकि एक्स का वैल्यू टू है तो टू टू जा फोर और फोर और टू वन जा टू, तो फोर में टू गया तो टू, तो ये हमारा आंसर करेक्ट है। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं फिर आपको और क्लियर हो जाएगा। इसी का देखो फोर क्वेश्चन है, तो four question x upon two plus two y upon three is equal to minus one है, और एक इक्वेशन हमें दिया हुआ है कि x minus y upon three is equal to three, ये गिवन है। अब देखो इसमें क्या करना है हमें, पहले क्या करेंगे, इस इक्वेशन को तो पहले लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, मतलब इसको सॉल्व करेंगे। देखो तो इसमें इसको सॉल्व करेंगे तो देख इनका मल्टीप्लाई इधर, इनका मल्टीप्लाई इनसे हो जाएगा। तो देखो थ्री का मल्टीप्लाई इनसे करेंगे तो थ्री एक्स, टू का मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो टू टू ज़ा फोर वाई और थ्री टू ज़ा सिक्स, नीचे वाला नीचे के साथ ऐसा cross multiply is equal to minus one. फिर ये क्या हो जाएगा, अब ये इक्वल में है तो फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई, इसके नीचे वन हो गया, तो इन दोनों को ऐसा मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस तो क्या हो जाएगा three x plus four y is equal to minus six. ये एक इक्वेशन बन गया। अब इसमें देखो इसके नीचे में कुछ नहीं है, मीन्स क्या है वन है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स और ये माइनस वाई और अपान थ्री का वन से मल्टीप्लाई तो थ्री और ये थ्री, ओके। अब इनमें देखो इसमें फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वाई क्योंकि इसके नीचे वन है और थ्री थ्री जा नाइन। तो दो इक्वेशन मिल गया। देखो क्या हो गया, एक इक्वेशन ये फर्स्ट यहाँ रख लेता हूँ और इसको यहाँ, तो थ्री एक्स माइनस वाई ऐसे ऊपर नीचे रखने में आपको आइडिया लगता है कि क्या करना है आपको, ओके। तो देखो अब क्या करना है, थ्री एक्स है और थ्री एक्स है, आपको तो मल्टीप्लाई करने का आवश्यकता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो एक वेरिएबल एक्स का वेरिएबल, ठीक है, दोनों इक्वेशन में क्या है, इक्वल है, जो कि थ्री है, तो थ्री है तो डायरेक्ट क्या कर देंगे, subtract from equation two in equation first. तो क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट लिख, आ, क्या लिखोगे, subtract equation second from equation first. तो सब सेकंड सेकंड में क्या कर देंगे, सेकंड में फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो सेकंड में फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट करने पर क्या मिल जाएगा हमें, subtract equation first, sub equation first from second, ये ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से, अब देखो इन दोनों को मैं फिर से यही लिख लेता हूँ, three x plus four y is equal to minus six और ये नीचे में ये three x minus y is equal to nine. अब क्या करना है हमें, सब्ट्रैक्ट करना है, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, देखो ये माइनस और ये माइनस माइनस क्या प्लस और ये माइनस, ओके। तो ये दोनों क्या हो जाएगा, कैंसल आउट, और ये दोनों ऐड हो जाएगा, तो फोर और वन फाइव वाई, और ये दोनों की क्या होगा, दोनों माइनस माइनस में, तो दोनों माइनस में तो ऐड हो जाएगा, तो नाइन और सिक्स से कितना हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन। तो y is equal to minus fifteen upon five, clear. तो फाइव से इसको डिवाइड करेंगे तो y is equal to क्या मिल जाएगा, फाइव थ्री जा, लेकिन यहाँ माइनस है तो माइनस आएगा, तो y का वैल्यू क्या मिला, माइनस थ्री। अब क्या कर देंगे, put putting the value of y in equation फर्स्ट या सेकंड, जो आसान रहता है उस इक्वेशन, मतलब जो छोटा होता है इक्वेशन जिसमें हमें, हमें कैलकुलेशन कम करना पड़े, उस इक्वेशन में आप पुट करो तो वैल्यू जल्दी आ जाता है। तो देखो यहाँ रखेंगे तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो three x plus four into minus three is equal to minus six, तो three x is equal to four three जा minus twelve is equal to minus six, तो three x is equal to क्या हो जाएगा, ट्वेल्व इधर तो प्लस में हो, हो जाएगा, तो plus minus twelve minus six, तो ये हो जाएगा बचा क्या सिक्स, तो x is equal to six upon three, तो एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा यहाँ से टू हमें मिल जाएगा, तो वाई का वैल्यू माइनस थ्री और एक्स का वैल्यू टू, तो x is equal to two और y is equal to minus three, तो ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। ओके, तो Elimination method में क्या करना होता है, बेसिकली आपको एक वेरिएबल को के कोफिशिएंट को क्या करना होता है, इक्वल करना होता है, चाहे आप एक्स का करो या वाई का करो, मतलब कोई से भी दो दो आ, क्या दिया रहता है, वेरिएबल दिया रहता है, दो वेरिएबल दिया रहता है, तो एक वेरिएबल को, एक वेरिएबल के कोफिशिएंट को इक्वल करना है, उसके बाद आपको देखना ऐड करना है कि सब्ट्रैक्ट करना है। ओके, तो चलो क्वेश्चन अब हम लोग जो वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन है उसको कल करेंगे। आज के लिए इतना ही, क्योंकि ज़्यादा में वीडियो लंबा हो जाता है तो आप लोग को बोरिंग लगने लगेगा, इसलिए हम लोग नेक्स्ट डे करेंगे word problem question. Okay, thank you for watching this video.